हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है रवि कुमार और आप देख रहे हैं the Ravi technical YouTube channel. दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल पर और इस video में। तो दोस्तों आज की video उनके लिए है जो कि पंखे का काम सीख रहे हैं या जिनको पंखे का काम नहीं आता है, तो उनके लिए video काफ़ी हेल्पफुल होगी दोस्तों। तो इस video को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिए और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बाजू में जो बेल आइकॉन है घंटी वाला उस पर भी क्लिक कर लीजिए ताकि जब भी इस पे video अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलता रहे देखने के लिए। तो चलिए दोस्तों video शुरू करते हैं। तो आप देख रहे हैं ये पंखे का ये मोटर वाइंडिंग है, इस पर कॉयल वाइंड किया हुआ है। तो इस video में आपको जानकारी दूंगा कि इसमें जो वायर होते हैं ये कौन से वायर का क्या नाम है, कौन सा Running का है, कौन सा Starting का है, तो इन सब की जानकारी इस video में आपको मिलेगा। और इन पंखों में कौन सा कंडेंसर यूज करना चाहिए ये सब मैं आपको बताऊंगा। तो video को ध्यान से देखिएगा, एक एक स्टेप आपको बताता जाऊंगा, आप ध्यान से समझते जाइएगा, ठीक है। और कुछ भी पूछना हो हमसे तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, उसका रिप्लाई मैं आपको ज़रूर दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह का पंखा आपने देखा होगा, तो किसी किसी में आपने देखा होगा तीन तार निकले होते हैं, किसी में चार तार निकले होते हैं। तो आप कैसे पता कर पाएंगे कौन सा Running का है कौन सा Starting का है? क्योंकि अगर आपने गलत कनेक्शन कर दिया तो आपका पंखा तो चल जाएगा, लेकिन कुछ देर बाद, कुछ घंटे बाद, एक दिन बाद वो फूक जाएगा, ठीक है, और आपको पता नहीं चलेगा कि कहाँ से दिक्कत थी। तो Running Starting का पहचान आपको करना बहुत ज़रूरी है। तो कैसे करेंगे दोस्तों, तो देखते हैं। तो जैसे कि अभी तो ये चार तार है इसमें, तो जो आप देखें कॉयल में जो बाहर साइड है Celling fan है छत वाला, जैसा पिक्चर में आप देख रहे हैं, तो इस तरह का पंखा है ये। तो इनमें जो बाहर वाला जो है ये Running का होता है, ठीक है। ये जो कॉयल होती है बड़ी बड़ी जो आपको दिखाई दे रही है, ये Running की होती है। चौदह कॉयल है इसके अंदर, ठीक है। तो चौदह अंदर है, चौदह बाहर है, ठीक है, बाहर अंदर, तो चौदह कॉयल अंदर है बाहर है, ये Running का हो गया। और ये जो अंदर वाला है ये Starting का हो गया। तो एक चीज़ और है दोस्तों, जो बाहर वाला होता है Running का, इसमें जो टने ज़्यादा होती हैं, ठीक है, इनमें थोड़े कम होते हैं। तो इसका जो ओम वैल्यू होता है जो हम चेक करेंगे अभी आपको, जैसे कि आप सीरीज से अगर चेक करेंगे तो आप देखेंगे जो बाहर वाला है इसमें बल्ब थोड़ा कम जलेगा, ठीक है, हल्का जलेगा, और इनमें थोड़ा बल्ब ज़्यादा जलेगा।
तो मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा मल्टीमीटर से तो किसका वैल्यू कितना आता है, ठीक है। तो आपके पास मल्टीमीटर होगा तो मल्टीमीटर से आपको चेक करके दिखाऊंगा, क्योंकि सीरीज के बल्ब से आपको क्लियर नहीं हो पाएगा कि कितना कितना आता है। तो आप मल्टीमीटर से भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो मल्टीमीटर से चेक करने के लिए आपको मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी रेंज पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो मल्टीमीटर को मैं कंटिन्यूटी रेंज पे करूँगा जिससे बीप का आवाज़ आता है। यहाँ पर ले जाऊँगा और उसके बाद इसमें चार तार होते हैं। तो आप कैसे पता कर पाएंगे कि Running का कौन सा है? तो दोस्तों Running का कौन सा होता है, जिसका जो वैल्यू होता है, जो कंटिन्यूटी में जो रीडिंग आपको दिखाई देगा, जिसका ज़्यादा रीडिंग होगा वो Running का होगा, जिसका कम होगा वो Starting का होगा, ठीक है। तो चेक कर लेते हैं। जैसे कि ये ब्लैक वाला है और ये ब्लैक वाला है तो एक ही कॉइल होता है, ठीक है। जैसे कि Starting यहाँ से हुआ तो वायर को घुमाते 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 यहाँ से लेकर आउटपुट हो जाता है, ठीक है। दो ही कॉइल होता है, दो वायर निकला होता है और चौदह चौदह कॉइल बनकर निकल जाते हैं, ठीक है। तो जैसे कि इसको मैं चेक करता हूँ तो इन दोनों वायर को आपस में से टच करूँगा तो आप देखेंगे 225 वैल्यू दिखाई दे रहा है, ठीक है। कंटिन्यूटी पे 225 दिखाई दे रहा है। अगर ओम की बात की जाए तो ओम 2K पे मैंने किया है तो आप देखेंगे 200 कुछ ओम दिखाई दे रहा है, ठीक है, 200 कुछ है। 2K पे जाने के बाद ये देखिए 225 ओम दिखाई दे रहा है, ठीक है, 225 ओम। अब इसको मैं इस साइड लगाऊंगा तो कोई वैल्यू नहीं बताएगा, ठीक है, इस साइड लगाऊंगा तो कोई वैल्यू नहीं बताएगा, क्योंकि ब्लैक वाला ब्लैक वाला का पूरा एक कॉइल होता है, ठीक है। तो इसमें 225 दिखाई दे रहा था। अब इसमें चेक कर लेते हैं हम रेड वाले में, तो रेड वाले में देखेंगे 289 आ रहा है, मतलब 290 के आसपास दिखाई दे रहा है। इसको आप कंटिन्यूटी पे चेक करेंगे तो ये देखिए दो सौ नवासी मतलब 290 ओम दिखाई दे रहा है, मतलब 225 था, ये 290 है। तो जिसका ज़्यादा वैल्यू है वो Running का हो गया, ये बाहर वाला कॉइल हो गया, और जो इधर वाला है वो हो गया Starting का। अगर आप ऐसे नहीं पता कर पाते हैं तो इस वायर को पकड़िए और बाहर वाले वायर पे कहीं से हल्का से स्क्रैच कर लीजिए और वैल्यू चेक कर लीजिए किसका कितना आ रहा है, ठीक है। पता चल जाएगा कौन सा वायर कैसे है, अगर आपके पास मल्टीमीटर नहीं है तो। ये तो हो गया। अब एक सवाल और आता है कि कई कई सारे पंखे में तीन कॉइल होते हैं, ठीक है, तीन वायर निकले होते हैं। वो तीन वायर क्या होता है दोस्तों? तो तीन वायर ये होता है दोस्तों, जैसे कि ये है, जब हम पंखे को कनेक्शन करते हैं तो एक Running और एक Starting, कोई सा भी वायर, एक Running एक Starting को इस तरह से शॉर्ट कर देते हैं, इस तरह से। और ये कई बार होता है अंदर से ही शॉर्ट होकर बाहर आता है, ठीक है, और नहीं होता तो हम बाहर शॉर्ट करते हैं, ठीक है, इस तरह से शॉर्ट कर दिया। अब ये हमारा जो वायर हो गया एक कॉमन हो गया, ये Running हो गया, ये Starting हो गया। Running Starting आपको पता चल गया था, जिसकी वैल्यू ज़्यादा थी, वैल्यू किसकी, रेड वाले की ज़्यादा थी, तो ये Running हो गया, ये Starting हो गया। अब इसमें क्या काम करेंगे दोस्तों, कैसे पता कर पाएंगे अगर तीन तार हुआ तो, अगर तीन तार हुआ तो कैसे पता कर पाएंगे कि कौन सा कॉमन है कौन सा Running है, तो इसका भी सॉल्यूशन है दोस्तों। तो ज़्यादातर जो कंपनी के पंखे होते हैं ब्लू कलर का होता है, ठीक है, जो कि कॉमन होता है। अगर नहीं है ब्लू कलर, कोई सेम ही कलर है तो उसका भी सॉल्यूशन है, तो इसको ओम पे ही रखेंगे, ठीक है। video दोस्तों थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन ध्यान से देखिए, आपके बहुत काम आएंगे। तो कोई सा भी वायर पकड़ लेंगे और इस तरह से चेक करेंगे, ठीक है। तो देखिए 516 ओम दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब किसी एक वायर को छोड़ दीजिए, मान लीजिए मैंने इसको छोड़ दिया। अब जो एक तीसरा वायर, यहाँ पे तो डबल दिखाई दे रहा है, लेकिन मान लीजिए एक ही वायर आ रहा है, ठीक है। अब मैं इसको चेक करूँगा, यहाँ पे देखेंगे दो सौ नवासी आ रहा है, ठीक है, दो सौ नवासी आ रहा है। <clears throat> फिर वापसी इस पे आते हैं, ज़्यादा वैल्यू आ रहा है, ठीक है, दो सौ नवासी आ रहा है। अब पाँच सौ पंद्रह आ रहा है, फिर इस पे ले जाएंगे, दो सौ नवासी आ रहा है, ठीक है, दो सौ नवासी इससे टच कर रहे हैं तो दो सौ नवासी आ रहा है। अब इससे हम इसको चेक करेंगे तो दो सौ पच्चीस आ रहा है, मतलब कि ये Running है, ज़्यादा आ रहा है, एक कम आ रहा है। और जब इन दोनों को टच करेंगे तो पाँच सौ पंद्रह आ रहा है, मतलब सबसे ज़्यादा आ रहा है, तो मतलब ये तीसरा वायर कॉमन है। और ये दो वायर हैं जिसमें ज़्यादा वैल्यू आ रहा है वो Running हो गया और ये Starting हो गया, ठीक है। ये आपको क्लियर हो गया। उसके बाद क्या होता है दोस्तों, इसमें कनेक्शन कैसे किया जाए, तो कनेक्शन के लिए मैं आपको बताता हूँ। जिसमें तीन तार होता है वो कॉमन आपको पता चल गया होगा कि कौन सा वायर कॉमन का होता है, कौन सा Running, कौन सा Starting, ठीक है। अगर नहीं पता, अगर चार तार होते हैं तो दो तार को आपस में ऐसे शॉर्ट कर लीजिए, किसी भी वायर को, एक कॉमन एक Running को, ठीक है। हो गया तीन तार आपके पास। अब ये जो तार है कॉमन वाला, इसमें आप डायरेक्ट लाइट देंगे, ठीक है। दो तार बच गया, इसमें कंडेंसर का कनेक्शन करेंगे, तो किसी में भी कनेक्शन कर सकते हैं इस तरह से, इस तरह से, और इसमें भी इस तरह से कनेक्शन कर देंगे। ये देखिए, करने के बाद एक तार इसमें जोड़ेंगे और जो Running का है तो Running का हमारा लाल वाला है तो एक तार लाल वाले में जोड़ेंगे, एक तार इसमें जोड़ेंगे, ठीक है। उसके बाद पंखे को हम सेट कर देंगे, मतलब कनेक्शन कर देंगे। कई बार आपने देखा होगा कि फिर पंखा उल्टा घूमता है, तो उल्टा घूमने की स्थिति में क्या करेंगे दोस्तों, ऐसा नहीं कि आप पंखा जब उल्टा घूमता है, एक तार इसमें जुड़ा हुआ है, एक तार इसमें जुड़ा और पंखा उल्टा घूम रहा है, तो आप दूसरे तार को इसमें लगाएंगे तो पंखा सीधा घूमेगा। लेकिन ये गलती नहीं करना है दोस्तों। अगर ऐसा कर देंगे आप तो पंखा तो आपका सीधा चलने लग जाएगा, लेकिन कुछ घंटे बाद पंखा फूक जाएगा आपका। तो इस कंडीशन में क्या काम करना पड़ेगा, ये वाला जो रेड वाला वायर है, मतलब ये जो Running वाला है, इसको यहाँ छुड़ाएंगे और जो हमने इधर कॉमन बना रखा था इसको हमें कंडेंसर में जोड़ देंगे, ठीक है, इस तरह से। और इस वायर को हमें कॉमन में जोड़ देना है। अब फिर आप कनेक्शन करेंगे और इसमें तो पंखा आपका सीधा चलेगा, जिससे कि आपका पंखा भी ख़राब नहीं होगा। और एक चीज़ और है दोस्तों कि जैसे कि पंखा हम बांधते हैं नया और उसमें कंडेंसर हम लगा देते हैं तीन सवा तीन का, तो पंखा फूक जाएगा आपका, स्पीड बहुत ज़्यादा आएगा और पंखा फूक सकता है। इसलिए नया जब पंखा कॉइल बांधे तो उसमें आप 2.5 या 2 माइक्रोफैराड का कंडेंसर लगाएं, ठीक है। इससे ज़्यादा अगर कंडेंसर लगाएंगे तो आपका पंखा बहुत ही जल्दी फूक जाएगा, ज़्यादा दिन नहीं चलेगा, ठीक है। ये बात आपको ध्यान में रखना है। और उसके बाद किसी और video में आपको कॉइल बांधने के लिए आपको बताऊंगा कि कॉइल कैसे बांधते हैं घर पे ही अपने हाथों से, कितने नंबर का वायर यूज करना चाहिए और क्या-क्या कंपोनेंट इसमें लगता है, इन सब की जानकारी मैं किसी अगले video में आपको दे दूंगा। video ज़्यादा लंबी हो रही है, आशा करता हूँ ये video आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लीजिए और लाइक ज़रूर करना इस video को। मिलते हैं किसी अगले video पे, जब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय दोस्तों।